नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, कल के दिन हमारे देश का बजट आया और इस बार का जो बजट है वो सबसे ज़्यादा अलग है। इसमें मुख्यतः जो फोकस है वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, यानी कि नए नए सड़क, नए नए रेल लाइन और नए नए एयरपोर्ट्स बनाने पे। और दोस्तों, इसी क्रम में हमारी वित्त मंत्री जी ने यहाँ पे घोषणा की है कि हमारे देश में जो 50 एयरपोर्ट्स है उनका निर्माण किया जाएगा। और निर्माण से यहाँ पे मतलब जो पहले एयरपोर्ट्स थे जिन्हें बंद कर दिया गया था उन्हें चालू किया जाएगा। जिन एयरपोर्ट्स पे रनवे है उन्हें उनका मरम्मतीकरण करके वहां से यात्री विमानों का संचालन चालू किया जाएगा। और दोस्तों, इसी घोषणा के बाद बिहार में 3 नए एयरपोर्ट बनाने की जो खबर है वो आ रही है। सबसे पहले तो यहाँ पे है पूर्णिया एयरपोर्ट, जिसकी घोषणा पहले हो चुकी है, लेकिन अभी तक यहाँ पे इसका निर्माण कार्य चालू नहीं हुआ है। इस बार के बजट से इसका निर्माण कार्य चालू होगा। दूसरा एयरपोर्ट यहाँ पे आ जाता है भागलपुर एयरपोर्ट, जहाँ पे जमीन जो है वो काफी ज्यादा है, रनवे भी है, बस यहाँ पे मरम्मतीकरण की जरूरत है और मरम्मतीकरण के बाद विमान का संचालन चालू होगा। और तीसरा एयरपोर्ट है Muzaffarpur Airport, जिसे हम पताही एयरपोर्ट के नाम से भी जानते हैं। वर्ष 2019 में जब लोकसभा हुआ था तब हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा था कि इलेक्शन के ठीक बाद पताही एयरपोर्ट को चालू किया जाएगा, लेकिन 4 साल हो चुके हैं, यह एयरपोर्ट चालू नहीं हुआ है। अब फाइनली इस बजट के बाद इस एयरपोर्ट के चालू होने की उम्मीद बढ़ चुकी है। दोस्तों, इन तीनों ही एयरपोर्ट्स पे आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। इतना ही, मिलेंगे वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय।